जोहार। लाइव में आने वाले तमाम साथियों को हम्म, क्रिसमस की हार्दिक शुभकामनाएं। और कोई ऑनलाइन नहीं दिखा रहा है। बातें बहुत कुछ हैं, आप लोग ऑनलाइन आएंगे तो बात रखी जाएगी आपके समक्ष। जैसे कि आपको पता है, आए दिन लगातार अखबारों में हर एक पेज पर कहीं ना कहीं बलात्कार, हत्या जैसी घटनाएं का जिक्र किया जा रहा है। इसी को लेकर आज हम लोग पोस्ट ऑफिस चौक, जो कि चाईबासा में स्थित है और चाईबासा के धड़कन कही जाती है पोस्ट ऑफिस चौक, वहाँ पर आज हम लोग 4 बजे शांतिपूर्वक तरीके से कैंडल मार्च और साथ ही साथ कैंडल मार्च के माध्यम से जो जिले की प्रशासन है और आज हमारा जो क्षेत्र पांचवीं अनुसूची में आता है, तो पांचवीं अनुसूची में सबसे इम्पोर्टेंट होता है यहाँ की ग्रामीण मुंडाओं का अपने क्षेत्र में विधि व्यवस्था को बनाने का सबसे बड़ा रोल इन्हीं का होता है। अगर यहाँ के मुंडा मानकी अपने क्षेत्र में विधि व्यवस्था को अच्छे से बरकरार रखेंगे तो ये जो असामाजिक तत्व आज जो आप जान सकते हैं, देख सकते हैं अपने आसपास के क्षेत्र में आज शराब, सिगरेट, नशाखोरी का इतना ज़्यादा स्तर बढ़ गया है कि हम चाह कर भी उनको रोक नहीं पा रहे हैं। शहर से सटे हुए ग्रामीण क्षेत्रों में कई जगह बोर्ड लगी हुई कि अगर यहाँ पे असामाजिक तत्वों द्वारा पीने खाने को लेकर किसी को पकड़ा जाता है तो जुर्माना सहित उनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी, पर बोर्ड मात्र बस बोर्ड ही रह गई है। अभी सीजन चल रहा है जो 2022 का अंतिम समय है, जिसको लेकर बहुत सारे युवा लोग आसपास के क्षेत्र में दारू, शराब, गांजा, सिगरेट और सबसे बड़ी बात है आज चाईबासा के इर्द गिर्द ब्राउन शुगर का पूरा जाल बिछ गया है। बहुत से युवा इसके गिरफ्त में आ चुके हैं। तो इन सबको भी देखते हुए जो प्रशासन से पहले मैं खुद की अपनी प्रशासन जो आज गांव में जिनका स्थापत्य अधिपत्य मौजूद है मुंडा मानकियों का, मुंडा मानकी अगर सख्त से सख्त हिदायत देंगे, जुर्माना रखेंगे, तो जाहिर सी बात है कि कोई भी ये सब करने से डरेगा। और इस पर हमें मुंडा मानकी लोगों को भी उतना ही साथ देना चाहिए। इसका ये हम सबका एक अपना भागीदारी है, सुनिश्चित करना चाहिए।
तो इस वीडियो देख रहे तमाम साथियों से अनुरोध है, अपील करता हूँ कि आप समय मिले तो अवश्य आइए। आज मानता हूँ कि आज पर्व त्यौहार का मौसम है, माहौल है, पर आप समय निकाल कर अवश्य आएँ, ज़रूरी सा हो गया है। आज हम थोड़ा सा दबाव डालेंगे जो मुंडा मानकी लोगों के ऊपर कि आप अपने क्षेत्र में कड़ी से कड़ी जुर्माना डालें और जो भी पकड़ाते हैं ऐसे करते हुए तो उनके ऊपर कड़ी से कार्रवाई करें और उनको कार्रवाई करते के साथ साथ उनको जेल भेजने का प्रयास करें। और इसके साथ जैसे कि आज महिलाओं को भी मैं हिदायत देना चाहूँगा कि आज जो महिलाएं हैं वो भी बड़े बड़े शहरों से होकर आती हैं और उनको चाईबासा जो कि एक छोटा सा शहर है, तो आपको शहर को भी अपने हिसाब से देख के चलना होगा। आप बेंगलोर में आईटी करके आती हैं और यहाँ पे आप चाईबासा को बेंगलोर की तरह समझेंगे, ये गलत है। ये चाईबासा अभी डेवलप शहर नहीं है, यहाँ पे अभी भी हम लड़कियों को उसी नज़र से देखते हैं जो पहले के नज़र से देखते थे। तो आप यहाँ पे खुलेआम जहाँ तहाँ सिगरेट ना पिए, दारूबाजी ना करें, महिलाओं से भी गुजारिश है। तो आज चार बजे आप अवश्य आएँ। मैं वीडियो के माध्यम से बस आप लोगों को सूचित कर देना चाह रहा हूँ कि हम लोगों की मांगें विभिन्न तीन चार मांगें रहेंगी प्रशासन और जो यहाँ के मुंडा मानकी हैं और एसडीओ साहब से भी हमारी मांगें रहेंगी कि जो इस प्रकार से जो आए दिन जो घटनाएं घट रही हैं इसको लेकर क्षेत्र में हमारे आसपास के जो क्षेत्र हैं, ख़ासतौर पर ये चाईबासा सटे क्षेत्र में ही ऐसी घटनाएं घट रही है, क्योंकि यहाँ पे जो युवा युवतियाँ हैं इसके गिरफ्त में आ चुके हैं। और हाल ही में कल तीन दिन पहले जो एक महिला जो अज्ञात अभी भी अज्ञात है, उनका अभी तक परिजनों का पता नहीं चल पाया है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं ये भी कह देना चाहूँगा कि अभी भी पोस्टमार्टम हाउस में उस महिला का अज्ञात शव पड़ा हुआ है। उनके पहनावे और उनके जो वेशभूषा से ऐसा लग रहा है कि लड़की जो है वो हो जनजाति या हो समुदाय से बिलोंग नहीं करती है। तो अभी अगर प्रशासन से बात हुई थी, प्रशासन का कहना है कि वायरलेस कर दिया गया है। तो अभी तक फ़िलहाल कोई भी थाना से सूचना प्राप्त नहीं हुआ है कि फलना कहीं कोई गुमशुदगी की कोई रिपोर्ट वगैरह वगैरह। तो आप भी अपने स्तर से प्रयास करें। हम लोग सब एक सामाजिक प्राणी हैं और सामाजिक प्राणी होने के नाते हम सबका दायित्व बनता है कि हम सब मिलकर ऐसे समस्याओं को मिलकर हम लोग धरातल पर या विश्व पटल पर हम लोग काम करें, ताकि ऐसी जो घटनाएं घट रही हैं, आज हमारा चाईबासा बदनाम पे बदनाम हुआ जा रहा है। चाईबासा जैसा शहर, चाईबासा जैसा शहर, पश्चिम सिंहभूम जैसा जिला जो है, यहाँ कोल्हान के वीरों के नाम से प्रसिद्ध हुआ करता था, पर आज यहाँ पे आए दिन लगातार ऐसी घिनौनी घटनाएं घट रही हैं। तो इन सबको थोड़ा सा विराम कसना होगा हम लोगों को, और ये सब हम सबों की सूझबूझ, एकता से सम, से ही संबंधित हो सकता है। आप सबों को मिलकर हमें अभी ऐसे जो घटनाएं घट रही हैं इस पर लेकर हम लोग को निरंकुश करने के लिए प्रशासन का साथ देना होगा। प्रशासन से सबसे ज़्यादा पहले हमें ग्रामीण मुंडा मानकियों और ग्रामीणों के साथ सामंजस्य स्थापित करना होगा।
कोई भी लगता है कि ऐसे क्षेत्र में संदिग्ध लोग आते हैं या तो फिर यहाँ खाना पीना या यानी कि अड्डाबाजी, दारूबाजी करते हैं बाहर के लोग, तो उन पर हमें नज़र रखनी होगी और हिदायत देनी होगी कि आप कल से इस क्षेत्र में नए आएँ, क्योंकि आए दिन ऐसी घटनाएं जो घट रही हैं, इससे लोग शर्मसार नहीं हो रहे हैं, चाईबासा शर्मसार हो रहा है, चाईबासा जैसा सुंदर शहर शर्मसार हो रहा है। तो इसी को देखते हुए आज मैंने पोस्ट ऑफिस चौक में शाम को 4 से 5 बजे के बीच कैंडल मार्च और एक मौन व्रत भी रखा है, जिसमें जो अज्ञात शव में जो महिलाएं हैं उसको अभी तक पता नहीं चल पाया है, तो उसके आत्मा की शांति के लिए भी हम लोग प्रार्थना करेंगे और साथ ही साथ जो प्रशासन है उनसे भी मांग रखेंगे कि आप जल्द से जल्द इन कातिलों को, उनके हत्यारों को ढूंढने का प्रयास करें। और इसके साथ साथ जो ग्रामीण मुंडा है वो भी अपने क्षेत्रों में, अपने अपने क्षेत्रों में आप थोड़ा सा सख्ती बरतें, ताकि ये जो घटनाएं घट रही हैं उनका थोड़ा सा उन पर अंकुश लग सके। चलिए, इतना कहकर सबों को फिर से नए साल के लिए पहले से सबको शुभकामनाएं देना चाहूँगा। और एक बात और, एक पॉइंट में बात है, 1 जनवरी और 2 जनवरी हम लोग पश्चिम सिंहभूम में या तो फिर सरायकेला खरसावां में हम लोग काला दिवस के रूप में मनाते हैं। तो आप अवश्य अपने परिवार के साथ वहाँ दर्शन के लिए पहुँचे, उनको श्रद्धांजलि अर्पित करें। चलिए, इतना कहकर सबों को जोहार।